शेयर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले देश में कोरोना महामारी के साथ साथ प्राकृतिक आपदा का भी सामना करना पड़ रहा है अमफान चक्रावात के बाद अब निसर्ग चक्रावात ने पच्छी मित्तर के राज्य महाराश्रा गुजरात में दस्तक दी है जिसका कुछ असर विधर पर भी होने की संभावना मौसम में विभाग द्वारा जताई गई है देश पर कोरोना का संकट है तो दूसरी और प्राकृति का आपदा पहले अमफान के बाद निसर्ग चक्रावत इस्तुफान से तटिया इलाकों में पैड पौधे की रे तेज हवाओ के साथ ही भारी बारिश हुई जिसका असर विधर पर भी होना है शहर में सुभर छे बजे जोरो की बारिश हुई नागपुर में सुभर साड़े आठ बजे तक 22.8 मिली लिटर बारिश दर्श की गई विधर के नागपुर अम्रावति अकोला यौतमाल वाशिमादी जीलो में भी तेज हवाओ के साथ भारी बारिश की संभावना मौसम विभाग द्वारा जताए गई है विधर में ज़्यादा चिंता की बात नहीं है लेकिन 70 का इशरा मौसम विभाग द्वारा दिया गया है देश पर एक तरफ कोरोना का सांकट है तो दूसरी तरफ प्राकुरूति काबदा अमपान के बाद आप निसर्ग चक्रावाद जो है महराश्टर पर इसका खत्रा मंड़ा रहा है हम जानते हैं मौसम विभाग के अधिकारी शाहोजी से कि किस तरह से यह जो निसर्ग चक्रावाद है इसका एक खत्रा मंड़ा रहा है तो नागपूर और विधरबर पर इसका कुछ असर होगा या नहीं किस तरह से जो है फिलाल का जो एटमोस्पियर है वो चेंज होगा ब लैंडफाल होने माला है मतलब वो लैंड में इंटर करेगा सी से और यह अफ्टर्नून में मतलब अभी इसका लैंडफाल का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है 2-3 घंटे इसको लगेंगे पूरे लैंड में आने में तो अभी सबसे क्रिटिकल समय होता है इस समय वहां पर जो ह है तो तेज हवाय चलती है जैसे इस निसर्ग के केस में जो है सौ से 110 किलो मेटर पती घंटे की रब्तार से हवा चल सकती है दूसरा भारी भारी होती है और तीसरा जो है समदर में उची-उची लहरे उटती है जो आसपास जो कोस्टल एरिया है उसके गाउं को डुबा सकत है या उससे जो है water-logging हो सकता है, तो अभी यह जो system है यह इसका maximum असर जो है जो खराब असर है वो कोस्टल एरिया में होता है उसके बाद जैसे अंदर आएगा ओ ढेरे-ठीरे थोड़ा सा कमजोर होने लगता है तो अभी यह severe cyclone है और जैसे land में आएगा यह cyclone बन तो यह इस तरह मूँ करने की संभावना इस तरीके से, तो नौर्थ इसकी जो मूवेंट होगी, तो यह जो मूवेंट है, यहां पर हम देख सकते हैं कि अभी इसका जो है, मूवेंट जो है, यह इस तरीके से होगा, तो यह जो है, आज रात को जब यह इस जगे पर इसका एफेक्ट जो है जादा हमारे यहां विदर्ब पे होगा तो विदर्ब में जैसे जैसे यह आगे बढ़ता जाएगा तो अभी अगले 24 आवस में मतलब रात से लेके कल सुबेरे तक विदर्ब में कहीं कहीं पे भारी भारी सो सकती है उसके अलावा जो है चालिस से पच किलोमेटर पती घंटे की रफतार से तेज हवा भी चल सकती है तो विदर्ब में इसके कारण जो है बस यह दो इफेक्ट होने वाले हैं तो यह बहुत जादा कोई डेंजरस नहीं होगे लेकिन थोड़ी सी जो तेज हवा चलेगी उससे कमजोर पेड़ पौदे या कच्छे मकान में थोड़ा डेमेज हो सकता है अदर्वाइस बहुत जादा कोई नुकसान की हो नहीं है और भारी-बारिस के जो नॉर्मल जो हमारे यहां पर भारी-बारिस होती है उसी के इसाप से तो बहुत जादा ऐसा कोई नहीं है लेकिन यह दो असर विदर्ब पर भी पढ़े या बादल चाहे रहेंगे क्या बता होगे जिस तरह से अभी खेती के काम भी शुरू होने वाले तो किस तरह का वातारण बना रहेगा अभी इसका जो असर है अभी दो दिन रहेगा तीन तारिक और चार तारिक को ज़्यादा रहेगा इसके पांच तारिक से थोड़ी हलकी ब यह है कि अभी पूरी जो मांसुन के इसाब से एक्टिविटी किसानों को शुरू नहीं करना चाहिए इस समय इसके बीच में भी तीन चार दिन जो है बारिस थाम जाएगे उस या हलकी फुल की बारिस पड़ेगे उसके बाद में फिर जो है प्री मांसुन सावस जो है मांसु अंसेट के लिए वो दस्तारिक के बाद में जैसे शुरू होता है तो उनको आगे की एक्टिविटीस करनी है तो निसर के चक्रावाद जो है जिसे विधव पर ज्यादा आसर तो होने वाला नहीं है लेकिन चिंता नहीं करनी है लेकिन सतक रहने का इशारा दिया गया है कैम